नमस्कार दोस्तों, crime Tak में आप सबका स्वागत है। मैं हूं Supratim बनर्जी। वैसे तो मैं हर रोज़ क्राइम की घटनाएं, क्राइम की कहानियां लेकर आप सबके सामने हाजिर होता हूं, लेकिन ऐसी घटनाएं कम होती हैं जिस तरह की घटना की बात आज मैं आप सबसे करने वाला हूं। आप लोगों ने ज़रूर मेरा इशारा समझ लिया होगा। मैं मणिपुर की उस अजीब, दर्दनाक, घिनौनी और नफरत से भरी वारदात के बारे में आप सबको बताने वाला हूं, जिसमें दरिंदों के एक ग्रुप ने, एक गैंग ने तीन महिलाओं के साथ, तीन लड़कियों के साथ ऐसी ज्यादती की जिसे सुनकर किसी भी इंसान का सिर शर्म से झुक जाएगा। तीन महिलाओं को बिल्कुल निर्वस्त्र करके, नेकेड करके इन दरिंदों ने कई किलोमीटर तक परेड करने के लिए, अपने साथ चलने के लिए मजबूर किया। उनके साथ यौन उत्पीड़न करते रहे, गैंग रेप करते रहे और उनकी आंखों के सामने उनके पिता और भाई की हत्या कर दी। लेकिन मणिपुर में आखिर ऐसा क्यों हुआ, इसके पीछे की क्या कहानी है, आज मैं आपको वो भी बताऊंगा। लेकिन शुरुआत करेंगे उस घटनाक्रम से जिसने लोगों को झकझोर दिया है। हुआ ये कि बुधवार यानी 19 जुलाई को मणिपुर का एक वीडियो सोशल मीडिया में वायरल होता है। वीडियो का जो ड्यूरेशन है वो यही तकरीबन 20-21 सेकंड की है और इस वीडियो में बहुत सारे नौजवान लड़के दो लड़कियों को बिल्कुल न्यूड, बिल्कुल ही बिना कपड़ों के अपने साथ घसीट कर ले जाते हुए दिख रहे हैं। आप कल्पना कीजिए और उन लड़कियों के बारे में सोचिए जिनको इस शर्मनाक स्थिति से गुजरना पड़ रहा है। म-, मतलब उन लड़कियों की जगह आप बेशक पुरुष हों हमारे दर्शक, लेकिन अगर आप एक बार अपने आप को उन लड़कियों की जगह रखकर सोचेंगे तो आपकी रूह कांप जाएगी। वाकई इन तस्वीरों को देखना भी मुश्किल है। और ये वीडियो जब वायरल होता है तो लोग बिल्कुल सन्नाटे में आ जाते हैं। देखते ही देखते ये वीडियो सोशल मीडिया पर बहुत तेज़ी से तैरने लगता है और इस वीडियो पर पॉलिटिकल लेवल पर, सोशल लेवल पर बड़ी तीखी प्रतिक्रियाएं आने लगती हैं। पता चलता है कि ये वीडियो मणिपुर से है, उस मणिपुर से जो पिछले तकरीबन 80 दिनों से हिंसा की आग में बुरी तरह जल रहा है। लेकिन ये घटना क्यों हुई, कहां हुई, इसके बारे में मैं सबसे पहले आपको बताता हूं और फिर मणिपुर में जो प्रॉब्लम है उसकी बात करूंगा। असल में, अ, पहले तो प्रॉब्लम के बारे में नटशेल में थोड़ा बताता हूं। मणिपुर में बेसिकली ये अलग-अलग जातियों और जनजातियों के बीच का एक क्लैश है जो पिछले काफ़ी दिनों से चल रहा है और हिंसक घटनाएं वहां हो रही हैं। वहां एक तरफ मैतेई समुदाय के लोग हैं और दूसरी तरफ नगा और कुकी समुदाय के लोग हैं जो वहां के ट्राइबल हैं। तो हुआ यह है कि वहां अपने-अपने हक की बात को लेकर ये तीनों समुदाय के लोग जो है एक दूसरे के आमने-सामने आ गए हैं और ये जो घटना है जिसका वीडियो अभी जाकर वायरल हुआ है, ये घटना बेसिकली है चार मई की। चार मई की दोपहर को कुकी समुदाय के एक गाँव पर कथित तौर पर मैतेई समुदाय के लोग हमला कर देते हैं। हमलावरों की भीड़ तकरीबन एक हज़ार लोगों की है। ये गाँव में घुसते हैं, हथियारों से लैस हैं, गाँव में ताबड़तोड़ लोगों को मारने पीटने लगते हैं, घर, घरों में लूटपाट करने लगते हैं, आगजनी करने लगते हैं, महिलाओं के साथ बदतमीजी करने लगते हैं। देखते ही देखते जो नंबर गेम में कम पड़ रहे हैं, कुकी समुदाय के लोग उस गाँव से भागने लगते हैं और भागते भागते वो किसी सुरक्षित जगह की तलाश में पहुँचते हैं। और इन्हीं लोगों में शामिल है तीन लड़कियाँ या तीन बहनें जो अपने पिता और भाई के साथ उस गाँव से निकलकर जंगल की ओर चली जाती हैं। जंगल की ओर जब वो जा रही होती हैं तो वहाँ से मणिपुर की पुलिस जो है वो गुजरती है और गुजरते हुए जब वो देखती देखती है पुलिस कि तीन लड़कियाँ और दो लोग माइग्रेट कर रहे हैं, भाग रहे हैं, तो वो पुलिस की जो टीम है वो इनको सिक्योरिटी देने के लिए अपने साथ लेकर जाती है ताकि उनको सुरक्षित जगह पर पहुंचाए। मगर दुखद बात यह है कि जिस पुलिस के पास इन लोगों के हिफाजत की जिम्मेदारी थी, उन्हीं पुलिस वालों से तकरीबन एक हज़ार लोगों की जिस हिंसक भीड़ ने गाँव पर हमला किया था, उस भीड़ के लोगों ने इन लड़कियों को उनसे छीन लिया और तीनों लड़कियों के साथ उनके पिता और भाई की मौजूदगी में बदसलूकी करने लगे। सबसे पहले इन दरिंदों ने इन तीनों लड़कियों के बुजुर्ग पिता की पूरे पब्लिक व्यू में उनकी बेटियों और बेटे के सामने दर्दनाक तरीके से हत्या कर दी। आप सोचिए उस पूरे परिवार की, उन महिलाओं की मानसिक स्थिति। इसके बाद भी इन दरिंदों का मन नहीं भरा, तब उन्होंने इन तीनों लड़कियों के सारे कपड़े उतार दिए और उतारने के साथ ही उनके साथ फिजिकल अब्यूज करने की शुरुआत कर दी और सार्वजनिक रूप से सबकी आँखों के सामने। पता नहीं कैसे लोग थे जिनमें से किसी ने भी इसे रोकने की कोशिश नहीं की, किसी ने उसका वीडियो भी शूट किया और ये लड़कियों को परेड कराते हुए, लड़कियों को अपने साथ खींचते घसीटते, उन्हें जलील करते हुए अपने साथ ले जाने लगे। इसके बाद ये जो तीन लड़कियाँ हैं, इनमें सबसे कम उम्र की जो लड़की है उसकी उम्र थी 21 साल और 21 साल की उस लड़की के साथ इन दरिंदों ने गैंगरेप करने की शुरुआत की, वो भी खुले आसमान के नीचे। मतलब बताते हुए भी बड़ी हैरानी हो रही है कैसे लोग हैं। और जब गैंगरेप करने लगे तो एक भाई जो वहाँ मौजूद था, जिसको लोगों ने पकड़ रखा था, उसने इन दरिंदों का विरोध करना शुरू किया और विरोध करते करते दरिंदों के मारपीट से उस लड़के की भी जान चली गई। और इस तरह से तीन लड़कियाँ बची जिनके साथ ज़्यादती का सिलसिला लंबा चलता रहा और आखिरकार किसी तरह से हाथ जोड़कर आरज़ू मिन्नत कर ये लड़कियाँ वहाँ से निकली और फिर अब सुरक्षित जगह पर पहुँच गई। मगर आपको जानकर हैरानी होगी कि इस घटना में पुलिस ने एफआईआर दर्ज करने में तकरीबन डेढ़ महीने का वक्त लगा दिया। ये जो घटना हुई थी, जैसा कि मैंने आपको बताया, चार मई की घटना है। लड़कियों ने शिकायत जो है 18 मई को दी और इसके बाद पुलिस ने इस सिलसिले में एफआईआर दर्ज की हालाँकि एफआईआर तमाम संगीन धाराओं में दर्ज की गई थी और इसके बाद एफआईआर दर्ज करने के बाद पुलिस बिल्कुल हाथ पर हाथ धरे बैठी थी।
21 जून को। 21 जून को।
पुलिस ने एक आदमी को भी गिरफ्तार नहीं किया। जब यह वीडियो वायरल हुआ बुधवार को और गुरुवार को, जब बवाल मचा, देश के प्रधानमंत्री से लेकर सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस तक ने अपनी तीखी प्रतिक्रिया दी। विपक्ष ने जब बहुत तेजी से और बहुत तीखे तरीके से सरकार से सवाल पूछे, तब जाकर जो है मणिपुर की सरकार जागी, वहां की राज्य सरकार जागी और वहां की पुलिस ने सबसे पहले एक मुख्य आरोपी को गिरफ्तार किया, जिसका नाम मेरे ख्याल से आ, आपको बता दूंगा, अभी मुझे दिख नहीं रहा है और नाम थोड़ा टिपिकल है तो याद नहीं आ रहा है। तो खैर हाँ, खुईरुम हेरादास नाम है। ये वो आदमी है जिसने एक लड़की को बिल्कुल निर्वस्त्र करके बुरी तरह से पकड़ रखा था और उसके साथ चलते चलते ही जो है वो फिजिकल अब्यूज कर रहा था। तो इसको पुलिस ने पकड़ा, इसके बाद कुछ एक और लोगों को पकड़ा और अब पुलिस का ये कहना है और वहाँ के मुख्यमंत्री एन बीरेन सिंह का ये कहना है कि पुलिस जो है इस मामले में बहुत फुर्ती से कार्रवाई कर रही है और जितने भी गुनहगार हैं उनको पकड़ा जाएगा और उन पर सख्त कार्रवाई की जाएगी। आप सोचिए, इतनी पुरानी घटना, इतने दिनों से वहाँ की पुलिस, वहाँ का लॉ एंड ऑर्डर, वहाँ के मुख्यमंत्री, वहाँ के सरकार, गृह मंत्री, ये लोग क्या कर रहे थे? वाकई सोचकर भी हैरानी होती है। देश का एक हिस्सा है, लेकिन इस तरह से अगर आइसोलेटेड हिस्सा होगा जहां लोगों की चीख, लोगों की तकलीफ कानून के दहलीज तक ना पहुंचे, तो वाकई बड़ी हैरानी होती है। अब इस घटना के सामने आने के बाद, इस वायरल, इस वीडियो के वायरल होने के बाद चीफ जस्टिस डीवाई चंद्रचूड़ ने और उनकी बेंच ने यह कहा है कि मणिपुर की सरकार को इस मामले में सख्त कार्रवाई करनी चाहिए और हम उन्हें थोड़ा वक्त देते हैं, अगर वो सख्त कार्रवाई करती है तो अच्छा है, वरना कार्रवाई हम खुद करेंगे। इसके साथ ही प्रधानमंत्री ने यह कहा है कि इस घटना से वो बेहद आहत हैं, दुखी हैं और दोषी जो भी हों उन्हें बख्शना नहीं चाहिए और उन पर ऐसी सख्त कार्रवाई की जानी चाहिए कि ये एक मिसाल बन जाए। लेकिन इन इस तरह की घटनाएं हुई क्यों? क्या ऐसी घटनाओं को रोका जा सकता है? इसके बारे में भी जानना, समझना और बात करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। मोटे तौर पर जैसा कि मैंने आपको बताया, इसके पीछे जो है वो राज्य पर अपनी अपनी हिस्सेदारी, अपने अपने हक की लड़ाई है। जैसा कि मैंने आपको बताया, इस राज्य में जो घाटी का इलाका है या जिसे हम तराई का इलाका कहते हैं, क्योंकि इस राज्य में चारों तरफ पहाड़ियां हैं, तो वो जो घाटी का इलाका है, तराई का इलाका है, उस घाटी के इलाके में मैतेई समुदाय के लोग रहते हैं और जो पहाड़ी इलाके हैं वहां नगा और कुकी समुदाय के लोग रहते हैं जो आदिवासी हैं। अब नगा और कुकी समुदाय के लोग जिन जगहों पर रहते हैं, मैतेई समाज के लोगों को वहाँ ज़मीन खरीदने की छूट नहीं है, वहाँ बसने की इजाज़त नहीं है। तो इस चीज़ को लेकर मैतेई समाज के लोग जो है वो शुरू से विरोध करते रहे हैं और अपना हक मांगते रहे हैं। और नगा और कुकी समुदाय के लोगों का ये कहना है कि उनके इलाके में ये अतिक्रमण की कोशिश है, इसीलिए वो इस चीज़ के सपोर्ट में नहीं है। तो यहाँ पर एक सम, दो या तीन अलग-अलग समुदायों के बीच जो है एक संघर्ष की स्थिति है। लेकिन पिछले दिनों मैतेई समाज के लोगों ने इस मामले को लेकर मणिपुर हाईकोर्ट में अपील दायर की थी और मणिपुर हाईकोर्ट ने मैतेई समाज के लोगों को भी आदिवासी होने का दर्जा दे दिया था। इस दर्जे के दिए जाने के बाद कुकी और नगा समाज के लोगों ने अलग-अलग जगहों पर विरोध प्रदर्शन की शुरुआत कर दी, बंद बुलाया और धीरे-धीरे ये विरोध प्रदर्शन जो है वो हिंसक होने लगे। दो बड़ी-बड़ी घटनाओं के बाद आखिरकार मैतेई समाज के लोग जो हैं वो भी विरोध पर उतर आए और उन्होंने कुकी और नगा समाज के लोगों के साथ मोर्चा लेना शुरू कर दिया। विडंबना ये रही कि हिंसक झड़प होती रही, दुकान जलते रहे, मकान फूंके जाते रहे और सरकार एक तरह से तमाशबीन बन, बनकर सब कुछ देखती रही। पिछले 80 दिनों में मणिपुर में इसी हिंसा की आग में 160 से ज्यादा लोगों की मौत हो चुकी है और ये सिलसिला लगातार चल रहा है। हिंसा की घटनाएं लगातार अब भी जारी हैं। तो ये है पूरा घटनाक्रम और ये है उस पूरे घटनाक्रम के पीछे की कहानी। इस मामले में आग में घी डालने वाली जो बात है वो ये भी है कि पिछले दिनों मणिपुर की सरकार ने वहाँ जो पहाड़ी इलाके हैं वहाँ जो नाजायज़ तरीके से बसावट हुई है, अतिक्रमण जो हुआ है, उसको खाली करने की कोशिश की और ये कहा कि पहाड़ी इलाकों में रहने वाले बहुत सारे आदिवासियों ने जंगल और ज़मीन पर गलत तरीके से कब्जा कर लिया है और इसे उनको खाली करना चाहिए। जबकि नगा और कुकी समुदाय के लोगों का ये कहना है कि जंगल और पहाड़ियाँ तो उनकी पुश्तैनी ज़मीन का हिस्सा है और उन्होंने न तो कोई कब्जा किया है और न ही उन्हें कोई जगह खाली करनी है। तो यहाँ पर सरकार के साथ जो है वो नगा और कुकी लोगों का विरोध या जो आप कहिए कि रिफ्ट, वो भी नज़र आता है। मैतेई समाज जाहिर है मणिपुर में उनका बोलबाला है और मणिपुर में तकरीबन 60 विधायक हैं और 60 में से 40 विधायक मैतेई समाज से ही आते हैं। तो ये भी एक आंकड़ा है जिससे ये जाहिर होता है कि मैतेई समाज का वहाँ कितना बोलबाला है और कितना प्रभाव है। लेकिन ये मैतेई समाज भी अपने वजूद के लिए एक तरह से देखा जाए तो संघर्ष कर रहा है। नगा और कुकी समाज के लोग भी अपने अस्तित्व की लड़ाई लड़ रहे हैं। अब सवाल यह है कि क्या इस लड़ाई को बातचीत से टेबल पर बैठकर सुलझाया नहीं जा सकता है?
जवाब है कि बिल्कुल सुलझाया जा सकता है, क्योंकि दुनिया में ऐसा कोई मसला नहीं है जो बातचीत से और शांति से हल नहीं किया जा सकता। लेकिन ये शायद हमारे हुक्मरानों की, लीडर्स की कमी है, सरकारों की इच्छा शक्ति की कमी है, जिसकी वजह से इस तरह की हिंसा की आग लगातार एक राज्य में धधक रही होती है। और तब लोगों की नींद टूटती है जब उसी हिंसा में लोग दरिंदगी की सारी हदें तोड़ जाते हैं। तो आज की जो पेशकश है, आज का जो वीडियो है, वो यहीं तक। कल जब मैं हाजिर होऊंगा आप लोगों के सामने तो फिर किसी नई कहानी या नए वाक्य के साथ आऊँगा। और आपको सच बताऊं, इस वायरल वीडियो को देखकर मन वाकई बड़ा विचलित है और मुझे पूरा यकीन है आप में से किसी ने भी अगर वो तस्वीरें देखी होंगी तो आपको भी बड़ी तकलीफ़ और बहुत दर्द से गुजरना पड़ा होगा। नॉर्थ ईस्ट के लोग अक्सर मुझसे ये कहते हैं कि मैं कभी नॉर्थ ईस्ट की कुछ कहानियाँ, कुछ वाक़ये आप लोगों को बताया करूँ, सुनाया करूँ, लेकिन ऐसी दरिंदगी और ऐसी अजीबो गरीब मतलब क्राइम के बारे में कभी बताना पड़ेगा, ये मैंने कभी ख्वाबों में भी नहीं सोचा था। बहरहाल दिव्या सिंह, इन्होंने कमेंट किया है, बहुत बहुत स्वागत है आपका। चंद्रिका कक्कड़ जी का कमेंट है, अख्तर अली जी कमेंट करते हैं, मामूनी बोरगोहां ये नॉर्थ ईस्ट से ही हैं, आसाम से, उन्होंने भी कमेंट किया है, बहुत स्वागत आपका। राजनाथ हैं, विजेंद्र सिंह जी हैं। मैंने बेसिकली कल एक कहानी सुनाई थी जिसमें मैंने आपको बताया था एक रहस्यमय कत्ल के बारे में। एक इंसान की लाश बंद कार के अंदर मिली थी और उस लाश पर स्नेक बाइट के निशान थे। क्या था वो मामला, कैसे कार के अंदर घुसकर सांप ने उसे काटा, अगर आप जानना चाहते हैं तो crime tak पर आइए और प्लेलिस्ट में जाकर भी आप Supratim से suniye में अगर ये स्टोरी सर्च करेंगे तो आपको वो स्टोरी देखने को मिलेगी। तो आइए कुछ और दर्शकों के नाम पढ़ते हैं। प्रज्वल घिमिरे जी का कमेंट है, अशोक टहल रमानी जी हैं, शोभा सिंह द हंकित या हुंकित, इन्होंने भी कमेंट किया है, और विक्रम सिंह ने अपनी बात रखी है। बहुत सारे लोग जो हैं, मुझे बड़ी तकलीफ़ होती है, आप लोग crime tak के मेंबर हैं और परिवार के सदस्य की तरह हैं, आप के साथ दिल की राह है, लेकिन कमेंट्स में कुछ ऐसी आपत्तिजनक भाषा होती है जिसे सुनकर मज़ा नहीं आता, पढ़कर अच्छा नहीं लगता। तो आप सबसे गुजारिश है कि प्लीज़ थोड़ा संयम के साथ कमेंट करें। हो सकता है किसी बात से आप इत्तेफाक रखते हों, सहमत होते हों, किसी बात से सहमत नहीं भी होते हों। लोकतंत्र है, इतनी आज़ादी तो दीजिए, लेकिन प्लीज़ थोड़ा संयत तरीके से अपना कमेंट रखिए। रविंदर दाहिया जी का भी कमेंट है, बहुत बहुत स्वागत आपका। अबू जहीन हैं, शंकर राव आसुदा जी हैं, श्री लक्ष्मी हैं, बहुत बहुत स्वागत। Shamim Ahmad, Dattatreya Awadh, A B B G, Shamim Ahmad और अ, कुंवर बहादुर सिंह, इन्होंने भी कमेंट किया है। अशोक पटेल हैं। और भी बहुत सारे लोगों ने कमेंट किया है। आ, आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि ऐसे ही कमेंट करते रहिए, अपनी बातें लिखते रहिए और मैं जो कमेंट्स आंखों के सामने होते हैं, गुजरते हैं, मैं रैंडम तरीके से कुछ कमेंट पिक करके वो पढ़ता हूँ और आप लोगों के नाम पढ़ता हूँ। इससे एक तरह से टू वे कम्युनिकेशन हमारा बनता रहता है, चलता रहता है। आगे मैं फिर हाजिर होऊंगा तो कुछ और लोगों के नाम और कमेंट्स पढ़ूंगा और आप लोगों को भी एक तरह से एसोसिएटेड होने की एक फीलिंग होगी। तो फिलहाल मुझे इजाज़त दीजिए, अपना बहुत ख्याल रखिए, सुरक्षित रहिए। जय हिंद, जय भारत।